Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 EVs chapter 8 flying high का questionanswer. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। On my head I have a crest, मेरे हेड पर क्रिस्ट है, ठीक है, यानी कि मुकुट है। All say I dance the best, सभी कहते हैं कि मैं बहुत अच्छा डांस करता हूँ। Of my feathers I am proud, मुझे अपने फैदर्स पे प्राउड है, गर्व है। Before the rain I cry aloud, जब बारिश होती है तो बारिश होने से पहले मैं चिल्लाता हूँ, ठीक है। तो क्या होगा? पीकॉक, यहाँ पर लिखेंगे पीकॉक, ये आपको याद करना है। Long and grooved is my tail, बहुत घने मेरे टेल हैं। High up in the sky I sail, और मैं आसमान की ऊंचाई पर, अ, जो है उड़ सकता हूँ। I pick and eat all the mice, मैं सभी चूहों को, अ, पकड़ के खा जाता हूँ। That dash is what you call me, तो आप मुझे क्या पुकारोगे? तो क्या होगा? ईगल, ठीक है। My feathers are green, my beaks red, मेरे, मेरे फैदर्स जो है वो ग्रीन है और बिक्स रेड हैं। Guava and green chillies I am fed, मैं गुआवा और ग्रीन चिली खाता हूँ। I love to copy people's voice and keep making a lot of noise, और मैं लोगों के वॉइस को कॉपी करता हूँ और मैं हमेशा, अ, शोर मचाता रहता हूँ, ठीक है। तो क्या होगा? पैरोट, ठीक है। इस तरीके से आपको बनाना है। उसके बाद है black are my feathers and black is my dash, caw caw I do all day long. तो, अ, क्या कहा जा रहा है कि मेरे फैदर्स जो है ना वो ब्लैक हैं, ठीक है। एंड ब्लैक इज माई क्या होगा? बिक, पिक आंसर है ना। और, अ, मेरे जो है ना बिक क्या है? बिक भी ब्लैक है। और caw caw I do all day long, और मैं पूरा दिन काव काव करता रहता हूँ। तो क्रो इज माई नेम, क्या होगा यहाँ पर? क्रो इज माई नेम, ठीक है। कुहू कुहू इज माई साउंड, कुहू कुहू मेरा साउंड है। एवरीवेयर I am found, और मैं हर जगह पाया जाता हूँ। My sweet voice gives me fame, dash is my name, और मेरा जो स्वीट वॉइस है वो मुझे फेम देता है, ठीक है। और डैश इज माई नेम, तो मेरा नाम क्या है? तो कुकू इज माई नेम।
ठीक है। Dead animal I do it, ठीक है, जो डेड एनिमल होते हैं उसे मैं खाता हूँ। Making places clean and neat, और मैं जो जगह होते हैं उसे मैं क्लीन एंड नीट रखता हूँ, सभी जगह को, ठीक है, नीट एंड क्लीन बनाता हूँ। High up in the dash I fly, और मैं आसमान की ऊंचाई पर उड़ता हूँ। Vulture is what I am call, I am called by, और मैं वल्चर कहलाता हूँ, सभी मुझे वल्चर कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है ना स्काई होगा। My beak is pink, feathers grey, मेरे जो बीक है वो पिंक हैं और फैदर्स ग्रे कलर के हैं, ठीक है। गुटर घू I go on all day, और मैं पूरा दिन गुटर गू गुटर गू करता रहता हूँ। In houses I make my home, हर घर में मेरा घर होता है, यानी घरों में ही मेरा, घरों में ही मैं अपना घर बनाता हूँ। A dash is how I am known, ठीक है, तो मैं कहलाता हूँ, ठीक है, मुझे जाना जाता है। तो क्या कहा जाना जाता है किस नाम से, तो हमिंग, ठीक है। इसके बाद है which of the birds mentioned in the lessons have you seen, write their names. अब देखिए इस लेसन में जो है ना, जो बर्ड्स का नाम मेंशन किया गया है तो आपने उसे देखा है तो उसका नाम लिखना है, ठीक है। तो आंसर होगा peacock, eagle, crow, parrot, owl, vulture, pigeon, woodpecker. तो ये सारे आपने देखा होगा, तो इस तरह से आप नाम लिख सकते हैं। उसके बाद है have you ever noticed that different birds have different types of beaks. आपने नोटिस किया होगा कि जो डिफरेंट टाइप के बर्ड्स होते हैं उनके डिफरेंट टाइप के बिक्स भी होते हैं, ठीक है। Given here are pictures of beaks of birds. तो नीचे जो है ना आ, कुछ बर्ड्स के बिक्स दिए गए हैं, ठीक है। Look at them carefully, identify the birds and write their names. तो इसे आपको केयरफुली देखना है और पहचानना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये जो है ना क्या है, ये पैरोट, क्रो, ये है पीकॉक, ईगल, डक, स्पैरो, ठीक है। उसके बाद है there are some birds which can imitate our voice. कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो हमारे वॉइस को इमिटेट करते हैं, यानी कि हमारा नकल करते हैं, ठीक है। Do you know the name of any such bird? Draw its picture in your notebook, colour it and write its name. तो आपको जो है ना पता है कि आप बता सकते हैं ऐसे बर्ड्स का नाम, तो आपको अपने नोटबुक में इसका पिक्चर ड्रॉ करना है, ठीक है, और आपको इसमें कलर भी करना है और इसका नाम भी बताना है। तो क्या होगा, parrots can imitate our voice. जो पैरोट होता है ना, तो ये क्या करता है, हमारे वॉइस का नकल करता है। हम जो भी बोलेंगे ना तो वो उसे रिपीट करेगा, ठीक है।
Other than other than birds which are the other animals that can fly. अब देखिए दूसरे बर्ड्स के बारे में बताना है, जैसे कि जो होते हैं जो कि फ्लाई करते हैं, ठीक है, जो एनिमल बर्ड्स के अलावा जो होते हैं, जैसे एनिमल जो कि फ्लाई करते हैं, जैसे कि बटरफ्लाई हो गया, ठीक है, honey bee and house fly, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे लिखेंगे। इसके बाद है if you could fly like a bird where would you like to go, what else would you do. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है क्या आप बर्ड्स की तरह बर्ड्स की तरह फ्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, फ्लाई करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, ठीक है, what else would you do, तो आप क्या करेंगे ऐसे में। तो देखिए I would like to go to all beautiful place, I would pluck fruits from large trees. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि मैं जितने भी ब्यूटीफुल प्लेस हैं मैं सभी जगह जाना पसंद करूँगी, ठीक है, और जो भी बड़े-बड़े जो ट्रीज़ होते हैं उसमें से मैं फ्रूट्स तोड़कर खाऊंगी, ठीक है। तो इस तरह से आप बता सकते हैं। What would happen if birds could not fly but only walk on their feet. क्या होगा अगर जो बर्ड्स हैं वो फ्लाई नहीं करेंगे और वो सिर्फ वॉक करेंगे, अपने पैरों पर चलेंगे। तो आंसर लिखेंगे कि if bird if birds could not fly they would not be able to save themselves from other animals. देखिए अगर जो है ना बर्ड्स अगर वो फ्लाई नहीं करेंगे तो वो अपने आप को सेव नहीं कर सकेंगे, ठीक है, दूसरे एनिमल्स से अपने आप को वो बचा नहीं पाएंगे, ठीक है। It would then become easy to catch the birds. तो क्या होगा, जो बर्ड्स को ना पकड़ना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये जो है ना questionanswer कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.